हम इस कोर्स की शुरुआत Machine Learning के बारे में बात करके करेंगे। Machine Learning के अंतर्गत आप स्टेटिस्टिक्स और मशीन्स का इस्तेमाल करके अलग-अलग समस्याओं का समाधान निकाल सकते हैं। समय के साथ मशीन्स इतनी ज़्यादा विकसित होती जा रही हैं कि इनके द्वारा असीमित डेटा का विश्लेषण किया जा सकता है। ये करने के लिए क्लासिफिकेशन और Regression जैसे सिद्धांतों का इस्तेमाल किया जाता है। कोई भी व्यक्ति, व्यवसाय या संस्था Machine Learning का इस्तेमाल करके फ़ायदा उठा सकती है। जैसे कि आजकल ज़्यादातर कंपनीज इन्वेंट्री, कर्मचारी और बिक्री संबंधित फैसले Machine Learning के द्वारा ले रही हैं। उसी तरह अलग-अलग देशों की सरकारें अपने देश की उन्नति, सुरक्षा और संचालन संबंधित फैसले Machine Learning से जुड़े तरीकों से ही ले रही हैं। असल में आपकी समस्या चाहे कितनी ही छोटी या बड़ी हो, उसको बेहतर तरीके से समझने और उसके निवारण के लिए Machine Learning का इस्तेमाल किया जा सकता है। इस कोर्स में हम Regression के बारे में बात करेंगे, क्लासिफिकेशन एक अलग कोर्स में कवर करेंगे। Regression को एक मामूली उदाहरण की मदद से समझते हैं। मान लीजिए आप बिजनेस में 2016 में 200 और 2017 में 100 रुपये का निवेश करते हैं और इसके एवज़ में आपको 2016 में 10 रुपये और 2017 में 7 रुपये का मुनाफा होता है। अब आपसे पूछा जाए कि 2018 में अगर आप 180 रुपये का निवेश करते हैं तो आपको कितना मुनाफा होगा, तो इस तरह के प्रश्नों के उत्तर के लिए Regression का इस्तेमाल होता है। 2016 और 2017 के डेटा की मदद से निवेश और मुनाफे के बीच का रिश्ता समझा जाएगा और Regression इस रिश्ते को एक इक्वेशन के रूप में बदल देगा। अब इसके बाद हमें निवेश की कोई भी संख्या दी जाए तो इस इक्वेशन में उस वैल्यू को डाल के मुनाफे का अनुमान निकाल सकते हैं। इस उदाहरण में निवेश और मुनाफे को आप वेरिएबल्स की तरह से समझें। इस कोर्स में हम वेरिएबल्स के बीच के रिश्ते को इक्वेशन में कैसे बदलें ये सीखेंगे। अब एक कदम आगे बढ़ते हैं और प्रिडिक्टर और रिस्पॉन्स वेरिएबल का मतलब समझते हैं। प्रिडिक्टर्स प्रिडिक्ट शब्द से बना है और जिन वेरिएबल से आप दूसरे वेरिएबल्स का अनुमान लगाते हैं उन्हें प्रिडिक्टर वेरिएबल्स कहा जाता है। हमारे उदाहरण में निवेश प्रिडिक्टर वेरिएबल है जिससे हम मुनाफे का अनुमान लगा रहे हैं। उसी तरह जिस वेरिएबल का अनुमान लगाया जा रहा हो उसे रिस्पॉन्स वेरिएबल कहते हैं। हमारे उदाहरण में मुनाफा रिस्पॉन्स वेरिएबल है क्योंकि इसका अनुमान लगाया जा रहा है। अगली चीज़ जिसको समझना ज़रूरी है कि हम एक इक्वेशन की मदद से सिर्फ एक चीज़ का अनुमान लगा सकते हैं। मान लीजिए मौजूदा उदाहरण में हमें निवेश के अलावा 2016 और 2017 में नियुक्त किए गए नए कर्मचारियों का डेटा भी दे दिया जाए। अब मुनाफे का अनुमान लगाने के लिए कर्मचारियों का डेटा का भी इस्तेमाल किया जा सकता है।
इस उदाहरण में इसलिए अब दो प्रिडिक्टर वेरिएबल हो गए हैं, निवेश और नए नियुक्त किए गए कर्मचारियों की संख्या। दूसरी तरफ रिस्पॉन्स वेरिएबल अभी भी सिर्फ एक ही है, यानी मुनाफा। इस तरह आप और भी प्रिडिक्टर वेरिएबल्स लेकर आ सकते हैं, लेकिन रिस्पॉन्स वेरिएबल सिर्फ एक ही रहेगा। जब एकमात्र प्रिडिक्टर वेरिएबल रिस्पॉन्स वेरिएबल का अनुमान लगाता है तो इस तरह की Regression को Simple LInear Regression कहते हैं, और जब एक से ज़्यादा प्रिडिक्टर वेरिएबल रिस्पॉन्स वेरिएबल का अनुमान लगाते हैं तो ऐसी Regression को Multiple Linear Regression कहते हैं। एक और चीज़ पर बात करते हैं। अगर हम सोचें तो किसी भी वेरिएबल का सटीक अनुमान लगाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा प्रिडिक्टर वेरिएबल्स को ढूंढना सही तरीका है। आप जितने ज़्यादा प्रिडिक्टर वेरिएबल्स को निकाल पाएंगे, रिस्पॉन्स वेरिएबल का अनुमान उतना बेहतर हो पाएगा। जिस चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि जिन वेरिएबल्स को हम प्रिडिक्टर्स कह रहे हैं, क्या वो सही में रिस्पॉन्स वेरिएबल का अनुमान लगाने में मदद कर भी रहे हैं? मौजूदा उदाहरण में हम मोटे-मोटे तौर पर ये बोल सकते हैं कि एक बिजनेस जितना ज़्यादा निवेश करेगा और जितने नए कर्मचारी रखेगा, वो बिजनेस में हुए मुनाफे पे असर करेगा, और इसीलिए इन दोनों वेरिएबल्स को प्रिडिक्टर मानना स्वाभाविक है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा कि चुने गए प्रिडिक्टर्स क्या सही में रिस्पॉन्स का अनुमान लगा भी सकते हैं। अब अगले वीडियो में Regression के कुछ और बुनियादी सिद्धांतों पर बात करेंगे।